अल्ला को करने दो, तुम इसके अलफाज पर ध्यान दो हलो गाइज, वेलकम बैक टू मैं चैनल, मैं हूँ तारा और आज मैं लिखे हैं यह आपके लिए को रियक्शन वीडियो तो आज इस वीडियो पर मैं रियक्ट करने वाली हूँ, उसका टाइटल है कुरान को कैसे समझे, how to understand the कुरान देखते हैं यह वीडियो, बागी बाते हम बात में करेंगे So it doesn't matter आप कुरान हो, आप चाहे हनफी हो, मलकी हो, शाफेही हो, आप चाहे दियोबंदी हो, बरेल्वी हो, ऐले हदीस हो I honestly don't care, आप जो भी हो, कुरान को समझो हमारे इखतिलाफ पर हम फिरका भी बात कर लेंगे, लेकिन पहले, कुरान को तो हम पढ़े इसलाम किसी की जागिर नहीं है, जो अपनी सोच उस पर ठोपते चले जाओ हमारे यहां बहुत से लोग है, जो कहते है कि कुरान को समझ के नहीं पढ़ना चाहिए क्योंकि उसको पढ़ने से हम डगमगा जाएंगे, हम कन्फ्यूज हो जाएंगे वो सब आप आलिम उपर छोड़ो, आप नमास पढ़ो और अल्ला लाख करो अम्राली मेरी नहीं क्यरकिे जाएंगे, जाएंगे आलिम विहां थो ए freely जाएंगा, विभाव Lolotा क्यलीे ओ सरता मेरी injured कि जाएंगे, हम् मेरी बाएंगे, हो ये मेरी जाएंगे तोट रूंई, हमाद हो तूर लाख करवंगे, हमाद आल्ला ख्यांगे, हम्म आ एमादे इनकुन्तुम तुमिनून बिल्लाहि वयुमिल आखिर दालिक खेर वाहसन चाविला रब श्रह ली सदरी वयसिर ली अम्री वहलू लुक्दतं मिल्लिसान यफ्तफू कॉवली दियु विवेवर्स, असलाम अलैकुम वरहमत ल्लाहि वबरकातु हूँ Welcome to the Qur'an Movement मैं हूँ वाकिद खान अलहिंदी और हमारी आज की वीडियो का सब्जेक्ट है कि कुरान को कैसे समझे How to understand the Qur'an और इसके पहले कि हम इस डिस्कुर्शन को आगे बढ़ाए आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक, सबस्क्राइब, शेर जरूर करे ताकि ये मेसेज जाए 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 लोगों तक पहुँचे हमारा इस पुरान मुवमेंट को शुरू करने का मकसद यही है कि हम सब पुरान को खोले और उसे समझ के पड़े So please do that और आप भी इस पुरान मुवमेंट का सबने Now coming back to today's subject ये आज का subject दर असल एक जवाब है जो हमारी previous video में हमारे वीवर मुहम्मद अहमद ने सवाल किया था कि I want to study and understand the Quran but I don't know how I don't know which book to study or which scholar to listen to कि मैं Quran को पढ़ना और समझना चाहता हूँ लेकिन मुझे नहीं पता कि कौन से किताब पढ़ू या कौन से आलिम को सुनू Please discuss a road map on how a person like me can start his journey towards the understanding of the Quran यानि कि Please आप एक road map मतलब कि एक नक्षा या एक तरीका बता दे जिससे मुझ जिसे लोग Quran को समझने की शुरुआत कर सके So देखे इस चीज़ का जवाब तो खुद Allah नहीं दे दिया है Quran में Allah ने कहा है सुरा अलबकरा में सुरा नमबर टू आयत नमबर टू में जालिकल किचाबु ला रॉइब फीहुदलिल्मुत्तकीन की वो किताब है जिसमें कोई डाउट नहीं है कोई शक्त नहीं है और जो तक्वा रखने वालों के लिए हिदायत है तो अल्ला ने एक चीज़ तो Quran की स्टार्टिंग में ही क्लियर कर दी कि ये किताब में कोई डाउट नहीं है कोई कंफूजन नहीं है सेकिंडली अल्ला ने कहा है सुरा अल्कियाम में सुरा नमबर 75 आयत नमबर 18 और 19 में कि जब हम Quran को पढ़ते है तो तुम इसकी किरात को ध्यान से फॉलो करो अल्ला ने आगे कहा तुम्म इन्ना अलीना बयाना उसके बाद हम पर है यानि अल्ला पर है उसका मतलब तुम पर वाज़ करना अल्ला कहता है कि जब मैं तुम पर Quran को नाजल किया है मैंने तुम्हारा काम है उसको ध्यान से फॉलो करो अटेंशन दे कर डैडिकेशन के साथ और फिर इसका एक्स्पिनेशन क्या है और क्या नहीं वो मुझ पर छोड़ो इन शॉर्ट अल्ला कहता है कि इसको समझ इसको समझने का और इसका explanation का tension तुम मतलो वो responsibility अल्ला की है वो अल्ला को करने दो तुम इसके अलफास पर ध्यान दो that's your responsibility अब नोट करो कि अल्ला ने कहा फइदा करानाहू फट्या बिया कुराना कि जब हम इस कुरान को पढ़ते है तो तुम इसको ध्यान से follow करो इसका मतलब simple है जो हम सब को पता है कि पुरान अल्ला ने जिबरिल आले इससलाम के जरिये मुहम्मद सलोला हुआ अल्याई विसलाम पर नाजिल किया कब नाजिल किया आज से 1400 येस पहले ठीक है तो क्यों अल्ला ने ऐसा कहा कि जब हम इस कुरान को पढ़ते है तो तुम इसे ध्यान से सुनो अल्ला प्रेसेंटेस्ट में बोल रहा है क्यों बोल रहा है ल्रा येसे क्योंकि 1400 येस पहले हमारे हिसाब से हुए है जो ये जमीन पर रहते है वो वक्षे बंदे हुए है अल्ला थोड़ीना वक्त से बंदा हुआ है ये हमारा सोला सिस्टम का वक्त अल्ला का ही क्रिएशन है भाई और इस चीज़ को हमने बहुत ज्यादा डीटेल में इस वीडियो और इस अंडरस्टेंडिंग में समझाया है मैंने इसका लिंग इसका बहुत डीटेल एक्समेशन मिलेगा लेकिन फिलहाल मेरा पॉइंट ये है कि अल्ला ये बोल रहा है इस आयत में कि जब मैं कुरान तुम पर पढ़ रहा हूँ यानि अल्ला ने जिब्रिल आले इससलाम के जरिये कुरान को मुहम्मद ने लिए पर पढ़ा फिर जब्रिल आले इससलाम का काम हो गया और मुहम्मद ने लिए की दुनिया की जिंदगी भी फिनिश हो गई वो भी चले गए लेकिन जो मेसेज अल्ला ने दिया था उनके जरिये वो तो नहीं गया ना वो तो अभी भी है अड़ प्रेजन मौजूद है तो जब तुम कुरान पढ़ते हो तो अल्ला कह रहा है कि ये कुरान कोई मामूली किताब नहीं ये मैं बोल रहा हूँ अभी अद इस वेरी मोमेंट इस इस माई स्पीच इस माई रेसिटेशन ये मेरी किराथ थी नहीं है इस लिए जब मैं कुछ बोल रहा हूँ तो अपने दिमाग को खोल मेरे बंदे और उसे ध्यान से सुन में क्वेशन क्या था हमारा कुरान को कैसे समझे तो इसका अंसर सिंपल है नमबर वन अरबिक सीखो आरबी जुबान सीखो आज के जमाने में आपके फोन में दुनिया की सारी इंफर्मिशन प्रेजन है एट लिश्ट कुरान की जो आरबी है वो सीख लो कोई आउनलाइन कोर्स करके आप एक बर गूगल करो बहुत सारे कोर्सेश आपको मिल जाएंग ये पुरान की आरबी सीखने के लिए और आरबी जुबान दुनिया की वन आफ दे इजियस लैंगविज है मैं भी आरबी जुबान बोलता हूँ जानता हूँ समझता हूँ लेकिन मैंने ये कोई अपनी मा के पेड़ से सिक कर नहीं आया था मैंने भी सीखी है और मैं आप से कह रहा हूँ First and experience के it's easy बहुत आसान है Try करो हाँ मैं जानता हूँ कि सब के लिए पॉसिबल नहीं है कि वो आरबी जबान सीखे लेकिन मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कुरान का तरजुमा डिरेक्ली अल्ला का कलाम नहीं है ये बात आप जान लो कुरान का ट्रांसलेशन आपको उस आयत का मीनिंग दे सकता है लेकिन ये बात ध्यान में रहे कि तरजुमा इनसान का काम है अल्ला का कलाम आरबी जुमान में है तो ये पहली चीज़ है दूसरी चीज़ जो बहुत इंपॉर्टन है कुरान को समझ के पढ़ना हमारे यहां बहुत से लोग है जो कहते है कि कुरान को समझ के नहीं पढ़ना चाहिए क्योंकि उसको पढ़ने से हम डगमगा जाएंगे हम कनफ्यूज हो जाएंगे वो सब आप आलिम उपर छोड़ो आप नमास पढ़ो और अल्ला ला करो तोजित क्या है इसके पीछे कि कुरान को समझने के लिए बहुत ज्यादा इल्म होना जरूरी है तो समझ आएगा वन्ना नहीं आएगा आप गाफिल हो जाओगे देखो ये बात का जवाब एक ही है कि कुरान की बात से वो ही भागेगा जिसको ये डर है कि अगर लोग कुरान पढ़ते हो जाएंगे तो हमारी दुकानों पर शटर लग जाएगा तुम कुरान को समझते हो गए तो हमारी दुकान कैसे चलेगी भाई फिर तो तुम्हें पता चल जाएगा कि हम कब सच बोल रहे हैं और ये मेरा अंसर नहीं है ये अल्ला का जवाब है अल्ला ने कहा है सुरा अल्बकरा में सुरा नबर टू आयत अबर 185 में शहरु रमदान लदी उन्जिल फीह अल्कुरान हुदा लिन नास यानि कि रमदान के महीने में कुरान को नाजल किया गया जो सारी इनसानित के लिए हिदायत है और इसमें हिदायत के सारे सबूत है और ये एक फुर्कान है ये सच और जूट के बीच फैसला करने वाली किताब है तो जो मैं अभी जो मैंने अभी कहा وہ اللہ نے اس آیت میں کلیئر کر دیا आपके सामने अगर قرآن کو سمجھنا صرف مولویوں کا کام ہے تو اللہ کیوں कह रहा है कि ärक्रॉण सारी इंसानयत के लिए हिदायत है और اللہ क्यों कह रहा है कि ये सच और जूट के लिए वैस्ला करने वाली किताब है आगे आगे आल्दनाने कहा है सुर्बा कमर में चार बार मसलशल कहा है आर लाकद यसर्ना गुर्आनलि दिकरी فहल मिं मुध्दकिर Phase 1 कि हमने गुर्आन को आसान बनाया है पढ़ने के लिए और समझने के लिए तो कोई है इसे समझने वाला فहल मिं मुध्दकिर तो मुल्ला जी कहते है कि कुरान को मत समझो बहुत डिफिकल्ट है भाई और अल्ला कहता है कि मैंने तो आसान बनाया है इसे समझने के लिए तुम मैंसे कोई है जो इसे समझ ले तो ये मैंने कुरान के जरीए फितनों को ये जो बुनियाद है और ये जो जूटी सोच को तहस महस कर दिया कुराँ के जरीए पहली चीज जो लोग कहते हैं कुराँ को समझ के मत पढ़ो क्यूंकि बहच जाओगे और दूसरी चीज पुराँ को समझना तु सिर्फ आलिमों का काम है ये दो बाते जो है मैंने पुराण से आपको क्लियर करके दे ली और ये बात मैंने चुह परमा जाए क्यों बोली क्योंकि एक बाद आप समझ लो कि इस्लाम में ना मेरा उपिनियन, तुम् dengan उपिनियन, इस का कहना, वह फलाने का कहना उसकी वैलिय कुछ नहीं है इसलाम किसी की जागिर नहीं है जो अपनी सोच उस पर ठोपते चले जाओ ये दीन अल्ला का है ये मेसेज इमाम अलबिया मुहम्मद इबन अब्दुल्ला सुल्लाहु अल्ही वसल्म का है हम कौन होते हैं लोगों कुरान से रोकने वाले आकात क्या है हमारी अल्ला ने कहा है अतियुल्लाह वा अतियुल्रसूल कि अल्ला की मानो और उसके रसूल्लाहु अल्ही वसल्म की मानो अल्ला ने कहा है सुरा निसा में सुरा नमबर 4 आयत 59 में और लजने आगे कहा किसी बात पर डिस अगरीमिंट हो किसी बात पर अखिलाफ हो तो उसे और उसके रसूल की तरफ ले आओ अगर तुम में अगर तुम अल्लामे और आखिरत पर इमान रखते हो यही तुमारे लिए बहतर है और सबसे अच्छा नतीजा है तो ये मैं अभी जो बोला, वो मैंने थोड़ी ना अपनी तरफ से बोला, सीधा रेफरेंस दिया है कुरान से, सीधी दलील दी है आपको कुरान के कला, ला के कलाम से, और अभी तक तो मैंने हदीस की तरफ पहुचा भी नहीं हूँ, बोला ने कहा है सुरा अल-बक्रा में, बुल्हातु बुर्हानकुम इनकुम तुम सौदिकीन प्रोड्यूस यॉर प्रूफ इस इफ यॉर टूथफुल लाओ अपना सबूत अगर तुम सच्चे हो तो इतनी सच्चाई और एमान के लिबास डाल के फिर रहे हो तुम दुनिया के सामने तो लाओ अपना सबूत या आयत दरसल नभी अकरम मुहम्म्म स.अब आप सोचों क्या लानत बरसी है हम पर अल्ला की जो आयत यहूद और नसारा के लिए भेजी गई थी वो आज हम पर अपलाय हो रही है ऐसा तो क्या करम कर दी है हमने इसके अलावा एक और आर्ग्योमेंट आता है कुछ लोग कहते है कि पुरान को समझना नहीं चाहिए क्योंकि उसको समझने के लिए कोई आलिम साथ होना चाहिए और वो एक हदीस का हवाला देते है जो एक दफ़ा किसी ने कमेंट भी किया था हमारी प्रेविए वीडियो में लेकिन ना तो उन्होंने कोई रेफरेंस दिया नहीं उन्होंने हदीस को सही से कोट किया ये हदीस का एक्चुल रिफरेंस जो सब लोग देते है वो है सुनान अत्रमीदी से हदीफ नंबर 2950 यानि कि अगर कोई कुई कुरान के बारे में बिना इल्म बिना नौलिज के बोलता है तो उसे अपनी कुर्सी जहन्नम में ले लेनी चाहिए और ये सही हदीफ भी है अकॉरिंटि सुनान अत्रमीदी जो भाई ने ये हदीफ के अलफास थोड़े से चेंज करके कमेंड किये थे वो भी बिना रिफरेंस के जरा आप इसको नोट कर ले और कभी भी इसलाम की बात करे तो प्लीज बिना दलील के बात ना करे और ये कानून में खुद पर सबसे पहले डालता हूँ आप मेरी कोई भी बात उठा कर देख लो मेरी किसी भी वीडियो में हर चीज का रेफरेंस देता हूँ क्रोस टेक करने के लिए आपके बास गूगल और सारी इन्फोरमेशन मौजूद है अज दुनिया में और ये मैंने इमाम अबो हनीफा से सिखा है इमाम अबो हनीफा रहिमाहुला का फेमस कॉल है कि अगर मेरी कोई बात अल्ला और उसके रसूल से टकराती है तो मेरी बात को दिवार पर मार देना और तुम अल्ला और उसके रसूल की इतात करना किसके अल्फाज है ये इमाम अबो हनीफा रहिमाहुला क्या इमाम अबो हनीफा की कोई बात अल्ला और उसके नबी के खिलाफ ती नाओदू बिल्ला नहीं लेकिन इन स्पाइड ऑफ बिंग सो नॉलिजबल उन में इतना अल्ला का डर था कि इन स्पाइड ऑफ और इस हार्ड वर्क और एफर्स और डेडिकेशन इमाम अबो हनीफा रहिमाहुला ये कह रहे है क्योंकि वो भी जानते है कि दीन इसलाम किसी की जागीर नहीं थी इतना खौफ थो इतना खौफ था उनको अल्ला का हमें है खुदा तो बिना कोई रेफरेंस के इतनी बक्वास अपने मूँ से निकलते हम और ये बात सही है 100% करेक्ट है कि पुरान की गलत interpretation नहीं करनी चाहिए क्रान की बातों का गलत मतलब नहीं निकलना चाहिए और अगर किसी को इन नहीं हो तो किसी भी बात का वो गलत मतलब निकल सकता है सही बात है ये लेकिन मेरे भाई ये बात का solution अलरेड़ी निकल चुका है एक इमाम चले थे इमाम अबन कफीर रहीम हो लाह जिनोंने ये किताब तफसीर अबन कफीर लिखी थी आम इनसान को कुरान समझने में गल्टी ना हो जाए हाला के बहुत आसान है अल्ला की जो किताब हो लेकिन फिर भी उसे ओर सिंक्ली फाइट किया था इमाम अबन कफीर ने और सारे मुसलमानों का तफसीर अबन कफीर के मामले में एक overall consensus है दुन्या के सारे अलमा मानते हैं कि अगर कुरान की सही तफसीर कहीं है तो वो अबन कफीर है और मेरी खुद की कुरान की जो समझ है कुरान का जो नौलज है तफसीर अबन कफीर से ही है अगर किसी ने अबन कफीर पड़ी है तो वो बोल देगा पलक जपक के ही कि वाकित खान अलहंदी अबन कफीर से बात कर रहा है लेकिन जो इनसान कहता है कि कुरान समझना बहुत मुश्किल है I can guarantee उसने कभी भी इबने कफीर आज तक खोलके नहीं पड़ी है एक बार open करो और खुद देखो छोटे से बच्चे को समझा जाए वो format है इबने कफीर का online भी मिल जाए कि आपको play store और app store पर available है एक बार पढ़ो तो सही तो ये है step number three कुरान की समझ में पहला अरवी सिखो अरवी नहीं आती तो तर्जुमा पढ़ो उसके बाद step number three इबन कफीर से अपने कोई भी doubt सो वो clear कर लो उसके बाद क्या उसके बाद है step number four नभी की सीरत सही हदीथ और खुलफार राशिदीन की सीरत को जानना खुलफार राशिदीन कौन है अबु बकर, उमर, उत्मान और अर्ली रदियाल्लाहु अजमाई और ये मैं नहीं कह रहा हूँ और ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि देखे इसकी दलील सुर्षित में तिरवीदी में मौझूद है खदीफ नंबर 2676 में अल्लाह की नभी ने कहा कि दीन में नई नई चीजों से बचके रहना महदिताथ, ये फितनों से बचके रहना, क्योंकि ये सब गुमराई है, और तुम में से जो भी अगर ये चीज़ देखे तो फिर अल्ला की नभी ने कहा तो फिर उस पर फर्ज है कि वो मेरी सुन्त और खुलफार राशिदिन की सुन्त को पकड़ ले तो स्टेप नमबर फूर जो है नभी की सीरत को जानना और सही हदीफ को पढ़ना और खुलफार राशिदिन की सीरत को जानना इसका प्रूफ इसकी दलील मैंने आपको दे दी जब आप ये चीज़े करेंगे तो आपको पुर्ण और भी बहतर समझ में आएगा क्योंकि नभी अकरम मुहम्मद चल्लाहु अल्ही वस्लम और खुलफार राशिदिन की जिन्दगी पुर्ण का ही एक रिफ्लेक्शन है और कुछ नहीं तो ये नभी के अलफाज है कि अगर गुमराही से बचना है तो मेरी सुन्त और मेरे खुलफार राशिदिन की सुन्त को पकड़ लो रही बात के कौन से आलिम को सुनना चाहिए और पढ़ना चाहिए देखे ये चीज़ में सबका अपना अपना ओपिनिन होता है जैसे मैंने इसलाम के मामले में डॉक्टर इसरार एफ्मेद, अल्लाम इप्बाल, मालकम एक्स, इमाम आपने शायार, इमाम अबुछ हनी से इन्फुएंस रहा हूँ लेकिं हमें आल्ला की बात याद रखनी है चाहे कोई भी इमाम हो, मुला ना हो, मुफसिर हो, मुधित हो जो अल्ला ने कहा है सुरा अलवकरा में सुरा नबर टू आयत नबर 11 में कि अगर तुम सच्चे हो तो लाव अपना सबूत तो मैं आपको ये नहीं कहूंगा दूसरों की तरह के ये आलिम, ये इमाम, हक पहर, बाकी सारे यहूदियों के एजेंट है और गुम्रा है, नहीं, ऐसा नहीं होता, मैं आपको ये कहूंगा, आप किसी भी एमाम की बात को सुनो लेकिन अगर वो बिना प्रूफ के बात करे, बिना दलील के बात करे तो उसकी बात को जैसा अम अबु हनीवार रहिमाल्ला ने कहा उसकी बात को दिवार पर मार दो और तुम अल्ला और उसके रसूल सलोल लाहु अल्हीं की इतात करो और कुरान को समझने का रोड मैप कुरान को समझने का तरीका हमारी वेबसाइट www.quranmovement.com पर अविलेबल है आप जाकर वहाँ पर भी चेक कर सकते है तो ये पांच रास्ते मैंने आपको बता दिये फैसला आपको खुद करना है मैं अपनी बात को पुरान की बात के साथ ख़तम करूंगा अल्ला ने कहा है सुरा अन्नूर में सुरा नमबर 24 आयत नमबर 46 में लगद अन्जलना आयात मुबईनात के बेशक हमने साफ साफ क्लियर कट आयते तुम पर उतार दी है और अल्ला जिसे चाहे उसे सही रास्ते की तरफ हिदायत देता है और अल्ला ने कहा है सुरा नूर में आयत नमबर 42 में कि जो अल्ला और उसके रसूल अल्लाई की बात माने और अल्ला से डरे और अल्ला पर तक्वा रखे तो वो लोग है जो काम्याब होंगे अब खोच सोचो कि अभी हम मसल्मन बिनर्ज है हम जीते है हम काम्याब है हम जलील है हम रुस्वा है हमने आल्ला के दीन को दफना के रखा है आल्ला ने कह दिया मेरे और मेरे नबी सZA לי की बात मानोगे तो पूछो अपने आपसे कहा गलत जा रहे हो क्या गल्ती हो रही है लेकिन पूछो के तब ना जब पहले सही रिल्म हासिल करोगे क्योंकि अल्ला का वादा जूटा नहीं हो सकता ये हमारा इमान है अल्ला अपनी रहमत हम पर रोक नहीं रहा है कुछ तो गल्ती है जो हम कर रहे है So it doesn't matter आप कौन हो आप चाहे हनफी हो, मलकी हो, शाफ़ई ही हो आप चाहे दियोबंदी हो, बरेलवी हो, एले हदीस हो I honestly don't care आप क्या हो हमारा कुरान मुवमेंट का मेसेज सिंपल है आप जो भी हो, कुरान को समझो हमारे इखिलाफ पर हम फिर कभी बात कर लेंगे लेकिन पहले कुरान को तो हम पढ़े हमारे इंप्रूवमेंट हमारे इंप्रूवमेंट की कहीं से तो शुरुवात करनी होगी हमे तो बस यही था आग का सब्जेक आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज इस वीडियो को बताए हम कोशिश करेंगे कि जैसे हम आपके सवालों का जवाब दे रहें इंशालला आने वारे सवालों का भी इंशालला जवाब देंगे और नभी अकरम सुलाओ अलाही अलाही वाले रोश्मी में तो थैंक यू वेज़ पेशिए हमने वीडियो देखी वाकित खान की कुरान को कैसे समझे तो काफी डिटेल्स वीडियो बनाते हैं कुरान को लेकी कुरान को कैसे समझे 22 मिनट की वीडियो थी और इतना विस्तार में हर चीज को इन्होंने बताया अपनी वीडियो के थुरू ये बस एक ही बात कहते हैं कि किसी मौलवी को सुनने से अच्छा है किसी स्कॉलर को सुनने से अच्छा है कि आप कुरान को खुद पढ़े कुरान को किस तरीके से समझे तो उन्होंने इसका भी step by step तरीका बताया है कि आप किस तरीके से कुरान को स कोर्स कर सकते हैं कोर्स नहीं कर सकते तो ट्रांसलेट कुरान पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं और उसके लिए भी उन्होंने एक जो है बुक रेकमेंड किया है सबकों मुझे थी लबता कि कोई musulman ऐसा होगा जिसने अभी तब कुरान नहीं ठड़ी होगी लेकिन हमारे अगर इस जलम की रास्तों पे चलना है तो दोस्तों ये थी आज की रेक्शन वीडियो उमीद करती हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आयोगी अगर आए तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शियर और सब्सक्राइब जरूर करें साथ में बैल आइकन है उसे प्रेस करना ना भूले तो मिलते हैं नेक्स किसी वीडियो में तिल देन बब बाई